Hi, how are you doing? Welcome to Hinglisher. तो आज हम बात करने जा रहे हैं conditional sentences के बारे में। conditional sentences क्या बहुत बड़ा टॉपिक है और इस वीडियो में मैं आपको इसका जनरल आउटलाइन समझाऊंगा, मेन मेन बातें इसके बारे में आपको बताऊंगा। बाकी हम इसके बारे में पूरी सीरीज करने वाले हैं conditional sentences के बारे में, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। कन्वेंशनली conditional sentences कितनी तरह के होते हैं हम इस बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम स्टार्ट करते हैं conditional sentences होते क्या हैं। कंडीशन यानी कि शर्त। तो conditional sentences का मतलब है कि जिन वाक्यों में, जिन सेंटेंसेस में, जिन बातों में हम कोई शर्त रखते हैं, यानी कि इसका जो स्टार्टिंग होती है वो अगर या यदि से होती है और इंग्लिश में इफ से होती है। कि इसमें ये वाक्य जो होते हैं दो पार्ट से मिलके बनते होते बने होते हैं, दो भागों से मिलके बने होते हैं। जो पहला पार्ट होता है वो होता है इफ वाला पार्ट और दूसरा उसका रिजल्ट होता है कि अगर ऐसा है तो ऐसा होगा या ऐसा हुआ होता। तो conditional sentences को जैसे मैंने बताया कि शर्त वाले सेंटेंसेस हैं। कन्वेंशनली यानी कि जो ग्रामर पढ़ाई जा रही है उसके अकॉर्डिंग हम कहते हैं कि इंग्लिश में तीन तरह के conditional sentences पॉसिबल हैं। वो कन्वेंशनली कौन से तीन सेंटेंसेस पॉसिबल हैं वो उसको हम कहते हैं फर्स्ट टाइप, सेकंड टाइप और थर्ड टाइप। तो सबसे पहले फर्स्ट टाइप। ये फर्स्ट टाइप conditional sentences जो होते हैं इनको मैं आपको आसानी से समझ में आ जाए इसके लिए मैं कहना चाहूंगा कि एक्चुअली ये फैक्चुअल सेंटेंस होते हैं, यानी कि इनमें हम रियल बात की बात कर रहे होते हैं। जब मैं आपको एग्जांपल दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि मैं कह रहा हूं अगर तुम मेहनत करोगे तो एग्जाम पास कर जाओगे, एग्जाम में पास हो जाओगे। ये है conditional sentences टाइप वन। अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, यानी इसमें हमने पहले सेंटेंस में कहा कि एक बात बताई है और उसका रिजल्ट जो है हमने इस सेंटेंस के दूसरे हिस्से में बताया है। फैक्चुअल का मतलब होता है कि इसमें लगभग रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है। हम एक ऐसी बात के बारे में बात कर रहे हैं जो अगर हम इफ वाले सेंटेंस पे बात करेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट ऑलमोस्ट पॉसिबल होगी। जो उसका दूसरा वाला हिस्सा है वो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल होगा, क्योंकि अगर मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। बिल्कुल डेफिनेटली एकदम फैक्चुअल बात है कि अगर कोई मेहनत करेगा तो पास हो जाएगा। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, कई बार आप इसको ऐसे भी चेक कर सकते हैं, जब तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। यानी कई बार इफ को जो है हम व्हेन यानी कि जब से भी रिप्लेस कर सकते हैं। ये इसको समझने का एक आसान तरीका है कि अगर आप चाहें तो इफ को व्हेन से भी इसमें रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि बात इतनी सॉलिड होती है, बात इतनी हंड्रेड परसेंट पॉसिबल होती है कि हम उसको ऑलमोस्ट ये कह देते हैं कि जब ऐसा होगा तो ऐसा तो होगा ही। तो इसकी इंग्लिश बनाने का तरीका क्या है, जो अगर वाला हिस्सा है सेंटेंस का उसको आप बनाओगे प्रेजेंट इंडेफिनिट में। जो अगर वाला हिस्सा है उसको बनाओगे प्रेजेंट इंडेफिनिट में, और जो उसका रिजल्ट है वो बनाओगे आप फ्यूचर इंडेफिनिट में। यानी कि पहला हिस्सा बनेगा प्रेजेंट में और दूसरा हिस्सा बनेगा फ्यूचर में। जैसे कि इसकी इंग्लिश होगी, अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, if you work hard you will pass your examination. तो इसमें आपने देखा कि जो पहले वाला हिस्सा है जो हमने हिंदी उर्दू में हमने अगर से बनाया, ये इंग्लिश में इफ और इसमें हमने जो यूज किया है सिंपल प्रेजेंट यूज किया है, if you work hard. और जो इसका दूसरा हिस्सा है, जो इसका रिजल्ट है, तो तुम एग्जाम पास करोगे, उसको हमने बनाया, हमने इसमें will use किया है। इसके अलावा पॉसिबिलिटी के हिसाब से अलग अलग मॉडल वर्ब यूज हो सकती हैं, लेकिन उनकी फ्यूचर फॉर्म यानी कि उनकी जो सिंपल फॉर्म है वो ही यूज होगी। तो इसमें हमने वुड यूज नहीं किया है, will use किया है। तो ये है if you work hard you will pass your examination. इस तो ये था conditional sentences टाइप वन। अब हम बात करेंगे conditional sentences type two, second type. Second type को मैंने उसको नाम दिया है इरियलिस्ट। मैंने नाम नहीं दिया है, ज्यादातर जो ग्रामेटिकल बुक्स हैं जो ग्रामर के बारे में बताती हैं उनमें इसके लिए यूज होता है इरियलिस्ट। कई बार इसको अनरियल भी बोलते हैं और भी इसके कई नाम हैं, और कई बार हम इसको just for the sake of simplification हम सिर्फ इतना भी बोल देते हैं कि सेकंड टाइप। इरियलिस्ट का मतलब है जो रियलिटी हो, पॉसिबल तो है लेकिन उसके होने के चांसेस नहीं के बराबर हैं। ठीक है, इसमें हम एक ऐसी बात के बारे में बात कर रहे हैं कि जो इस वर्ल्ड में पॉसिबल तो है लेकिन उसके पॉसिबल होने के चांसेस, उसके रियल में वो हो जाएगी, इसके चांसेस ऑलमोस्ट नहीं के बराबर हैं। जैसे कि इसका आप एक एग्जाम्पल समझिए, अगर मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं तो हर व्यक्ति के लिए एक न्यूनतम सैलरी या राशि तय कर दूं। तो मैंने इस जो आपके सामने सेंटेंस बनाए हैं यह आपको सिंपल लगे उसके लिए बनाए हैं, वरना जब हम इसमें सेकंड टाइप को मैं अलग से डिटेल में अपनी एक और वीडियो में बताऊंगा, उसमें आपको बताऊंगा कि आपके मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो, मैं थोड़ा उसमें आपको डिफरेंस बताऊंगा, लेकिन फिलहाल हम इस पे ही फोकस करेंगे। मैंने इस Hindi सेंटेंस को इसी तरह से लिखा है ताकि आपको ये बात समझ में आ जाए। यहां पे मैं एक बात बहुत ही क्लियर वर्ड्स में आपको बता देना चाहता हूं, वो ये है कि जो सेकंड टाइप है सेकंड टाइप है ये बिल्कुल भी भूतकाल यानी कि पास्ट की बात नहीं करता है। जिस तरह हमारा जो फर्स्ट टाइप है वो भी या तो प्रेजेंट की बात करेगा या फ्यूचर की बात करेगा, इसी तरह जो सेकंड टाइप है वो भी या तो प्रेजेंट की बात करेगा या फ्यूचर की बात करेगा, पास्ट की बात नहीं करेगा। बार बार मैं इस बात को इंफेसाइज कर रहा हूं, जोर दे रहा हूं कि पास्ट की बात बिल्कुल नहीं होगी, बात जो होगी वो प्रेजेंट या फ्यूचर की होगी। जो कहने वाला है, जो व्यक्ति है, अगर मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, यानी कि वो एक ऐसी पॉसिबिलिटी के बारे में बात कर रहा है जो लगभग असंभव है प्रेजेंट सिनेरियो को देखते हुए, लेकिन ऐसा फिर भी पॉसिबल है। ये हम भूतकाल की बात नहीं कर रहे हैं। उसके बाद हम इसमें कर रहे हैं तो हर व्यक्ति के लिए एक न्यूनतम सैलरी या राशि तय कर दूं। तो इसको बनाने का तरीका क्या है, इंग्लिश हम इस सेंटेंस की इस वाले तरह जो सेकंड टाइप के कंडीशनल होते हैं उनकी इंग्लिश कैसे बनाएंगे। इंग्लिश बनाने का तरीका यह है इसका कि जो इसका जो अगर वाला हिस्सा है उसका उसकी इंग्लिश हम बनाते हैं if plus simple past. Simple past जो कि ज्यादातर केसेस में पास्ट इंडेफिनिट होता है। और जो इसका दूसरे वाला हिस्सा है जो Hindi में तो के बाद हम शुरू कर रहे हैं वो बनाते हैं हम, पहले वाले इफ वाले सेंटेंस को फिनिश करेंगे, कोमा लगाएंगे, उसके बाद वो हम बनाएंगे जो मॉडल वर्ब होती है will, shall, मे, इन सब की जो होगी हम बनाएंगे इनकी पास्ट फॉर्म से। जी हाँ दोस्तों, इनकी पास्ट फॉर्म से बनाएंगे, यानी विल की पास्ट फॉर्म क्या होती है, वुड, can की पास्ट फॉर्म क्या होती है, could, shall की पास्ट फॉर्म क्या होती है, शुड। तो इसका जो दूसरा हिस्सा है वो हम मॉडल वर्ब की पास्ट फॉर्म से बनाएंगे, ठीक है।
यहां पे मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि चूंकि जब हम इनको इंग्लिश में बनाते हैं तो इसमें हम पास्ट का यूज करते हैं। पहले वाला हिस्सा जो है वो सिंपल पास्ट में बनाते हैं और दूसरा हिस्सा मॉडल वर्ब की पास्ट फॉर्म यूज करके बनाते हैं। बट बी केयरफुल इस बात में कि इसका पास्ट से एक्चुअली में कोई लेना नहीं है, बल्कि ये जो है आपको प्रेजेंट या फ्यूचर की ही घटना के बारे में बताता है। तो इसको हम बनाएंगे अगर मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं तो इसकी इंग्लिश क्या होगी। जो हम पहला हिस्सा बनाएंगे वो हम सिंपल पास्ट में, अगर वो इंडेफिनिट, अगर वहां पे मोस्टली इंडेफिनिट का यूज होगा, तो चूंकि इसमें हम पैसिव में बनाएंगे तो हम इसकी इंग्लिश बनाएंगे if I were elected prime minister. उसके बाद तो हर व्यक्ति के लिए एक न्यूनतम सैलरी या राशि तय कर दूं। तो इसके बाद मैंने आपको बताया कि हम इसका जो दूसरा हिस्सा बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे, उसमें मॉडल वर्ब यानी कि मॉडल वर्ब जो कि हम इसमें यूज कर रहे हैं will use करना चाहिए, तो उसकी पास्ट फॉर्म क्या होगी, वुड होगी। I would fix a minimum wage for everyone या एवरीबॉडी। आपने क्या देखा इसमें, जो हमने पहला हिस्सा बनाया है सेंटेंस का वो बनाया है किससे, सिंपल पास्ट से। यहां पे हमने पास्ट इंडेफिनिट की पैसिव फॉर्म यूज की है और जो दूसरा हिस्सा है वो मॉडल वर्ब की पास्ट फॉर्म से बनाया है। इसको हम डिटेल में अपनी और वीडियो में इसके बारे में स्टडी करेंगे। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तीसरे, अब हम बात करेंगे जो conditional sentences का तीसरा टाइप है, इसका दूसरा नाम है हाइपोथेटिकल पास्ट। दोस्तों बहुत आप आसानी से सारी बात समझ सकते हैं, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है, रत्ती के बराबर भी कहीं भी कंफ्यूजन नहीं है, बिल्कुल एकदम क्रिस्टल क्लियर सारी बात है। जैसे कि आपने देखा कि इसका दूसरा नाम है हाइपोथेटिकल पास्ट। हाइपोथेटिकल पास्ट तो इसमें जो सेंटेंस होगा, जो हिंदी सेंटेंस होगा या जो आप जो बात व्यक्त कर रहे हैं वो वाकई में पास्ट में होगी। और हाइपोथेटिकल का मतलब है कि अब वो उसकी संभावना खत्म हो गई है, समाप्त हो गई है, अब आप उसको किसी भी तरह से पूरा नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मैं अपना पहले टाइप का ही एग्जाम्पल यहां पे उठा लेता हूं, अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। इसी को मैं थर्ड टाइप में चेंज कर देता हूं। कैसे, अगर तुम मेहनत करते तो पास हो जाते। यहां पे आप क्या देख रहे हैं? आप सिंपल ये देख रहे हैं कि अगर तुम मेहनत करते तो पास हो जाते, यानी पॉसिबिलिटी अब खत्म हो गई है। हम एक पास्ट की बात कर रहे हैं, भूतकाल की बात कर रहे हैं, जब वो पॉसिबिलिटी थी उस समय कि अगर जो जिस व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं अगर उसने उस समय मेहनत की होती तो पास हो जाता, लेकिन अब रिजल्ट आ चुका है, अब वो संभावना समाप्त हो गई है। इंग्लिश बनाने का तरीका क्या है? बहुत सिंपल है। इसमें जो अगर वाला आधा वाक्य है, वाक्यांश है, वो बनता है पास्ट परफेक्ट में, if plus past perfect. तो अगर तुम मेहनत करते, if you had worked hard, तो पास हो जाते। जो दूसरा वाला हिस्सा है वो किसमें बनता है? मॉडल वर्ब की पास्ट फॉर्म, यानी विल की वुड, शैल की should, can की कुड, मे की माइट, इनकी past form plus have plus verb की थर्ड फॉर्म, तो पास हो जाते। You would have passed the या your examination. तो दोस्तों ये थे कन्वेंशनली जिनको हम कंडीशनल या शर्त वाले सेंटेंसेस कहते हैं, और इसमें मैंने आपको इनका ओवरव्यू दिया है। यहाँ पे मैं अपना ये वाला लेसन ख़त्म करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि जो कन्वे जो कंडीशनल फर्स्ट सेंटेंस होता है और जो सेकंड टाइप होता है, फर्स्ट टाइप होता है और जो सेकंड टाइप होता है, बात वो चाहे इंग्लिश में कैसे भी बने, हिंदी में कैसे भी बोला जाए, लेकिन उसका जो कहने वाले का जो संबंध होता है वो या तो वर्तमान यानी प्रेजेंट की या फिर फ्यूचर यानी कि भविष्य काल की घटना से होता है, उसका पास्ट से कोई संबंध नहीं होता है। और तीसरे वाले का संबंध सिर्फ और सिर्फ पास्ट से होता है। ये जो सेकंड कंडीशनल टाइप है ये कई बार बोलने वाले की जो उस वो उसके मन में क्या है उस पर डिपेंड करता है। मैं लेसन चैप्टर खत्म करने से पहले बस आपके सामने एक बात बताना चाहता हूं कि जो मैंने कहा है, जो सेकंड टाइप आप गौर देंगे, अगर मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं तो हर व्यक्ति के लिए एक न्यूनतम राशि तय कर दूं। अगर ये सेंटेंस कौन बोल रहा है, एक वह व्यक्ति बोल रहा है जो इलेक्शन लड़ रहा है, तो ये हम बनाएंगे फर्स्ट टाइप में। जी हां, चौंकिए मत, क्योंकि उस टाइम ये एक रियलिटी है, जो इलेक्शन लड़ रहा है उसके प्रेसिडेंट बनने की पूरी पूरी या प्राइम मिनिस्टर बनने की पूरी पूरी संभावना है, तो उसके लिए ये फर्स्ट टाइप है, यानी एक फैक्ट है, ये एक तथ्य है, फैक्चुअल बात है। तो हम इसको जो है फर्स्ट, अगर एक एक माइक के पीछे खड़ा हुआ एक कैंडिडेट जो प्रधानमंत्री पद के लिए चुनाव लड़ रहा है और वो ये बात कहना चाहता है कि अगर मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं तो हर व्यक्ति के लिए एक न्यूनतम राशि अमाउंट तय कर दूं, तो वो इसको फर्स्ट टाइप में बनाएगा, क्योंकि अगर वो उसको सेकंड टाइप में बनाएगा तो उसके जो ऑडियंस है वो सोचेंगे कि ये तो इरियलिस्ट बात कर रहा है, इसको अपने आप पर यकीन ही नहीं है कि मैं प्रधानमंत्री बन जाऊंगा। जी हां दोस्तों, इतना फर्क पड़ जाता है। यानी ये जो सेकंड टाइप है ये फर्स्ट टाइप का ही एक रूप है, बस फर्क इस बात से पड़ता है कि इसके पूरे होने की संभावना नहीं के बराबर है। तो ये जो फर्स्ट टाइप का कंडीशनल है, अगर तुम मेहनत करोगे तो एग्जाम पास हो जाओगे, ये एक फैक्चुअल बात है, तथ्यात्मक बात है, बिल्कुल तय बात है। जब कोई मेहनत करता है तो पास हो जाता है। लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि ये सारी बातें जो हैं कहने वाले के मन पर निर्भर करती हैं। अगर मैं ये ही बात एक ऐसे लड़के के बारे में बोलूं जो बिल्कुल मेहनत नहीं करता है और मैं ऑलरेडी निराश हूं उसकी तरफ से कि ना वो मेहनत करेगा ना पास होगा होगा, तो मैं इस सेंटेंस को ऐसे बोलूंगा, if you worked hard you would pass, जिसका जिसको मैं Hindi में ऐसे कह सकता हूं कि अगर तुम मेहनत करो तो पास हो जाओ। अब आप दोनों में डिफरेंस देख रहे हो, अगर तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, फैक्चुअल बात है। और जब मैं यही बात Hindi में कह रहा हूं, अगर तुम मेहनत करो तो पास हो जाओ, जैसे कि मेरे मन में बात हो पहले ही से कि ना तुम मेहनत करोगे ना पास होंगे। तो दोस्तों मैं मैं इस बात को समराइज कर रहा हूं कि फर्स्ट टाइप फैक्चुअल बात होती है और उसका संबंध प्रेजेंट या फ्यूचर से होता है। सेकंड टाइप इरियलिस्ट होती है, यानी कि उसका संबंध जो होता है वो प्रेजेंट और फ्यूचर से होता है, लेकिन उसके पूरे होने की संभावना नहीं के बराबर होती है। थर्ड टाइप का संबंध सिर्फ और सिर्फ पास्ट से होता है। तो दोस्तों आपको ये मेरा छोटा सा लेसन कैसा लगा ये बताना ना भूलिए। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, इंग्लिश में किसी भी तरह का डाउट है, इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड किसी भी तरह का डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और और नए चैप्टर में हम एक एक conditional sentences के बारे में डिटेल में बात करेंगे, फर्स्ट के बारे में, फिर एक वीडियो सेकंड के बारे में होगी, एक वीडियो थर्ड के बारे में होगी, और फिर बहुत सारे टाइप छोटे छोटे छिटपुट होते हैं तो एक वीडियो उसको डेडिकेट डिवोट होगी। तो दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं, वीडियो देखने के लिए thank you very much.